साहुजी महाराज ने जोर्शी और भट कापद समाब कर दिया, खत्म कर दिया मुख संथापक है याद उनिक काल को जिनको तीसरा भीरू डाक्टर रमेट करने का जो तिराव फूले वो तीन सब्द का एक साथ नाम लेते थे किवल आप जानते होंगे कि 1990 तक एक तरह से ऐसी समधाय का कोई आदमी अस्पतालों में अपना इलाज नहीं करा सकता साहुजी महाराज ने जहां तक याद आ रहा है 1919 में दर्ज हो मेरे पास उन्होंने आदेश जारी किया कि किसी भी अस्पताल में अगर किसी तरीके की इलाज में छूगा छूट अभेद भाव भरता जाता है या तो बर्खास कर दिया जाएगा या ऐसा करने वाले स्वैन लोग स्थीपा दे करके चले जाएगे अस्प्रिस्यता को पूरी तरह समाब करने का आदेश उनोंने जारी दंडनी अपरात बना दिया बद्वा मद्दूरी का कानून 1975 में खतम हुआ है भारत में साओजी महराज ने अपने राज में बद्वा मद्दूरी को गैर कानूने घोसित कर दिये हर आदमी के जानकारी की सिमाय होती है मेरे भी सिमाय है लेकिन दुनिया का जितना इतिहास मैंने पढ़ा है और भारत का जितना इतिहास मैंने पढ़ा है और जो डाकुमेंटेशन के रूप में अपलब्ध है ये नहीं कि कल्पना किया गया कैसा रहा होगा वैसा एक राज और राजा वो ऐसा ही एक राज बना दिया एक राजा ने उस राजा का नाम साहुजी महराज है जो कुछ भी सावित्री जो तिराव फूले सोचते थे जो चाहते थे जो सपना देखते थे जो माँ सावित्री भाई फूले जिस चीज़ का सपना देखती थी जिसके लिए संधर्ज कर रही थी, अपने जीमन में जो जो कर रही थी, जो पेरियार चाहते थे, और इंक्लूडिन डॉक्टर अंबेटकर भी जो चाहते थे और नहीं कर पाए, अगर उसको भी किसी ने कर दिया, और जमीन पर उतार दिया, बेवहार में उतार दिया, तो उस बेक्तितु का नाम है छत्तपती साहु जी महराज क्यों नहीं कर पाए डाक्टर रमबेटकर या पेरियार या जोतिराव फूले या सावित्री भाई फूले या हमारे अन्द भाउजन नायक उसका कारण है कि इन में से कोई भी सारे लोग चिंतक थे दार्सनिक थे फिलासपर प्ले प्लेटिसियन थे लेकिन क्यों इसमें से राजा नहीं था जिसके पास एक ऐसा राज हो कि वो जो चाहे वो कर सके लिए किसी बाद की मैं भी ठोड़ा सा पढ़ता हूं सोचता भी हूं मैं अभी तक किसी बाद की कल्पना नहीं कर पाया या डाक्टर अम्बेटकर को पूरा पढ़ता हूं तो देखता हूं कि जो जो कलपनाएं उन्होंने की थी या जितने हमारे बहुत जंदारसनिक हुए हैं जो जो उन्होंने सोचा था मैं स्वेंग अपनी भी बात कर रहा हूं कि जो भी पढ़ा और सोचता हूं तो पाता हूं कि साहुजी महराज कोई ऐसा ऐसा चीज मैं सोच पाता हूं ऐसी कोई बात आथ तक मैं सोच पाया जिसको साहुजी महराज ने अपने राज में लागू न किया हो कोई ऐसा जीवन का पक्ष नहीं है जिसको साहुजी महाराज ने अपने राज जमेश जिसको ब्योहार में उतार दे दिया सबसे पहले हम चाहते हैं कि थोड़ा समय लाओं पर बात के रहें क्योंकि सबसे कई बार कम बाते हैं मुझे पक्राइन पोई कल्पना कर सकता है कि एक अभी बात और ध्यान देने की है कि जैसे हम लोग साहुजी महाराज के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमार में अंजाने तरीके से किसी बुजूर की तस्वीर आती है क्यों कोई बुजूर टाइफ का आदमी रहा होगा और भी टाइफ का आदमी रहा होगा जरूर भुजूर की तस्वीर आती है हम चाहतें नहीं हैं लेकिन आप लोगों को पता है कि केवल 48 साल की उम्र में ही उनका दिहानत हो गया था पर निवान हो गया था हम लोगों में से बहुत सारे लोग यहां बैटे हुए हैं हम लोगों की 48 साल से अधिक उम्र हो गई है और 20 साल की उम्र में ही वो राजा हो गए थे 20 साल की हमरे घरें में हम कहते हैं कि अपने बच्चे से अभी बच्चे जैसा टीट करते हैं कि थोड़ा उनपवी बनो और थोड़ा जिम्मेदार बनो वो 20 साल के उम्र में ही राजा बन गए क्या क्या उन्हों ने किया एक सबसे कठीन काम अब हमेलाओं से शुरू कहने से पहले एक सबसे कठीन काम जो सबसे कठीन काम है आज भी किसी की हिम्मत नहीं है तमिलाड को थोड़ा सा छोड़ दिया जाए तो किसी की हिम्मत नहीं है कि उस काम को कर पाए वो काम क्या है संक्राचार को बर्खास्त कर दे और कह दे कि अब ब्रामभर संक्राचार होना जरूरी नहीं है और पिछड़ी जाद जलिजाद के किसी ब्यक्ति को संक्राचार निप्त कर दे संक्राचार को परखास करते हैं आज भी ये संभाव नहीं है तमिलांड में संभाव हुआ संक्राचार को परखास कर दिया साहोजी महाराज नो पिछली जाज के बैक को संक्राचार निक्त कर दिया आज भी ये संभाव नहीं है कि गाउं में दो होते थे जोसी और भट भट जो होते तो पुरोहिती करते थे और जो जोसी होते थे वो भविस्ट से बताते थे ये बकादा पन थे गाओं के और गाओं के लोग इसके लिए क्या करते थे भुक्तान करते थे साहुजी महाराज ने जोर्शी और भट कापद समग कर दिया मैं धन मौले पर जूर दे रहा हूं इस नाते कि यह सबसे कठीन काम है साहुजी महाराज ने सारे साज्वनिक मंदिरों को नियंतरण में ले लिया या राज ये किसी भी मंदिर को थोड़ी भी मदद पहुचाता हूँ उसको भी नियंतरण में ले लिया और जो भी उससे आय होती थी उस सिच्छा के लिए स्वास्त के लिए जनता के कल्यान के लिए खट कर दिया और स्वॉझी महराज में ब्रॅम्बेकर की कह रहा हूँ ब्रॉक्टर उमभेटकर निकल्प ना की थी जादч के विनाश कारे सिच्छ में उन्हें किताब है उसमें उन्हें उन्हें के कल्पना किया यह यह कि योजना नंप्भी थी कि जो पूरोहित होने चाहिए वो किसी जाद भी से इसके नहीं होने चाहिए एक बास प्रेक्टिकली जान लिजे कि हमारे आपके चाहने से तो रात वरात मंदिर नहीं खतम हो जाएगा ना कुई सी तरह का मंदिर तो कुछ दिन बना रहेगा जब धीरे-धीरे खतम होगा तो डाक्टर अंबेटकर ने पुरोहित जो होने चाहिए बकाइदा उनकी परिच्छा होनी चाहिए एक पढाई होनी चाहिए उसकी परिच्छा होना चाहिए जो उसमें योग हो उसको पुरोहित करना चाहिए लेकिन साहो जी महाराज ने इसका योजना नहीं पैस की तिसको लागू कर दिया परिच्छ था वह बात की मैं चर्चा नहीं कर पाँ यानि धार्म और धार्म से जुड़े हुए सारे क्रिया कलापों पर राज ने पूरी तरह नियंतरण कर लिया और जैसा कि तमिलाड में तमिलाड में आप जानते होंगे कि तहती से जारतों महिला हैं पुरुईत हैं पर ठीक है अगर दल्लित के बारे में पिछडे के बारे में अधिवासी के बारे में उतनाहीं भराबरी सी सोचते थे महिलाओं के बारे में इसीनाते से हमारे जो मुख संथापक है आँधो इस्तेमाल करते थे कि कोई सोचता हो को महिलाओं को बराबरी नहीं मिलेगी पूरुस के बराबर और दली तो पिछड़े बराबरी ले लेंगे ये उनको स्विकार नहीं था किसी बहुजन नायक नहीं ऐसा नहीं किया है सब लोगों ने माना है कि अगर दली बहुजन बराबर शाब ने इस्तिपा दिया हिंदु कोट बिल मुकम्मिल तोर पर पास नहीं कर पाए हिंदु कोट बिल मुलता महिलाओं की आजादी से जुड़ा हुआ था कि उनको साधी का अधिकार है अपनी च्छान साधी करने का तलाग पाने का संपत में इसेदारी करने का उनको हक होना चाहिए यानि मनु संगीता मिताच्षरा संगीता या अग्बल जो मैलाओं के बारे में कहती है उसका खथम कर देना चाहिए शाउजी महाराज ने करीब 1918 के आज पासी बहुत ही पहले मितच्छरा नया को खत्म कर दिया यह घोषणा कर दी कि हमारे राज में सभी इस्त्री पुरुष क्या हैं बराबर है कोई भी इस्त्री कोई भी लड़की अपनी इच्छा अनुसार साधी कर सकती है बड़ा कारिक्रम के तोर पर अंतरजाती विवाकों भी मानते थे साहुजी महाराज ने बकादा कानून बना करके और निर्देश जारी कर दिया अंतरजाती विवाकों कानूनी बना दिया महिलाओं के बारे उनकी चिंता कितनी गहरी थी कि हेल्थ पर बात करेंगे आप लोग तो और कभी विस्तार से कि साहुजी महाराज को लगा इतना लोगों से रोज अगनते कि राजा होते ही उन्हें पूरे राज का कई बात दोरा किया था और सबसे आम आदमी से मिलते थे तो उनको लगा कि यह जो पुरुष डाक्टर हैं इनसे दिखाने में महिलाएं दिक्कत महसूस करते हैं उनके पा सिंहें अधार से भिलाके विदेश से भुलाके इशाय मिसनेरियों से भिलाके महिला डाक्टर हैं कि निति की तकि महिलाएं अपना इलाज करा सकें अपनी प्रसाओ करा सकें निशुल एक पांसो और एक हजार जन संक्या पर जोनों स्कूल खोला था, उसमें विशेश तोर पर जादा तर स्कूल खोले गए थे लड़कियों के लिए, दलितों पिचड़ के लिए लग गए थे लड़कियों के लिए साउजी महराज ने दलितों के संदर, जिन्हें आद दलित कहते हैं, नियसी कहते हैं, हम अपचारी तोर पर समिधान की भाचा में, उस समाज के लिए जितना काम किया है, अगर क्यों उसकी चर्चा की जाए, तो मैं समझता हूँ कि सो डेर सो पेज की किताब बनेगी बहुत सारी चीजें तो आप लोग जानते हैं, उन चीजों को मैं बहुत ज़्यादा दोहराता नहीं हूँ, जैसे दो बड़े गुलामी की वजहें थी, बलुदारी और वतंदारी प्रथा, मैं उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा, साउजी महराज ने दोनों प्रथाओं को खत्म कर दिया, एक के ताथ क्या होता था कि S.C. समधाय को थोड़ी सी जमीन दे दी जा दी थी और उसके बदले में उनको पूरे गाओं की सेवा करनी नहीं दे थी, वतंदारी थोड़ी जमीन के बदले में दासत तो था, उसको भी खत्म कर दिया, और जमीन का मालिक बन आज भी कलपना नहीं है कि गाओं का अधिकारी बना दिया, S.C. समधाय के लोगों से, कि गाओं का जो कुल करनी अधिकारी होगा, वह S.C. होगा, और प्रैक्टिकली तो आप जानते हीं थे, कि प्रैक्टिकल कितने थे, कि आप उसक घटना तो बार-बार चार्चा होती है आप लोग चानते ही हैं, कि उन्होंने एक S.C. की दुकान खुलवाई, बहुत बार चर्चा होती है, द्वरानिक कोई बात नहीं है, तो लोग चाय पीजे नहीं जाते थे, तो सावजी महाराज खुद और अपने मंदल के लोगों से ले करके, ले करके, जा करके उस दुका खतम हुआ है, कि कुछ न कुछ अधिवासियों को अपराधिक जातियों के रूप में अंत तक बना रहा है, रेजों के जाने तक भी बना रहा है, थोड़ा-थोड़ा करके खतम हुआ है, सावजी महाराज ने अपने राज में जीन अधिवासियों को अधिवासियों के और इतना ही नहीं वो प्रैक्टिकली जानते थे कि ये कानून खत्म करने से केवल नहीं होगा, उनमें से बहुत कई सारे को अपने साथ रखिया, ताकि ये जो मिधक है कि अपराधी है और ये बहतर इंसान नहीं है, इसको तोड़ दिया गया, फिर भी हम लोग बात करते हैं, आप जानते होंगे कि हेल्थ सिस्टम पर मैं बात नहीं कर रहा हूं, हेल्थ सिस्टम का मतलब ये नहीं होता है, हर तालुका में उन्होंने निसुल, अनिवार और सबके लिए समान सिच्छा, साहुजी महराज ने बहार में लागू कर दिया, आफ तक पूरे देश में बात हो रही है कि निसुल की सिच्छा होना चाहिए, समान सिच्छा होना चाहिए, और अनिवारी सिच्छा होनी चाहिए, इसको अपने राज में अगर किसी ने लागू कर दिया, तो साहुजी महराज, बाबर साब के लिए इच्छाती कैसा हो, लेकिन उसको इंप्लिमेंट कर द के लिए कुछ यहों पर मंडल कमिशन ने रिकमेंडेशन दिया था खर पिछणों के लिए ज्यादा लागू नहीं हुआ वो यह था कि अगर अनिवान निसुल्क सिछा भी कर दी जाएगी तो यह बच्चे पढ़ कैसे पाएंगे अगर इनके खाने और रहने का इंतजाम नही चुका वो जो हाटल पढ़ाली अब दिखाई देती है जगह जगह पर वो साओजी महराज ने अपने राज में इंप्लिमेंट कर दिया था और क्यों प्राइमेरी स्कूल नहीं हार एजूकेशन के लिए भी साओजी महराज केवल आप जानते होंगे कि 1990 तक एक तरह से ऐसी समधाय का कोई आदमी अस्पतालों में अपना इलाज नहीं करा सकता है साओजी महराज ने जहां तक क्या जा रहा है 1919 में दर्ज है मेरे पास उन्होंने आधेश जारी किया कि कि किसी भी अस्पताल में अगर किसी तरीके की इलाज में छूगा छूट अभेद भाव बरता ज समाब करने का आदेश उन्हों नहीं जाली दंडनी अपरात बना दिया बदुवा मदूरी का कानून नहीं 175 में खतम हुआ है भारत में साओजी महराज ने अपने राज में बदुवा मदूरी को गयर कानून ही गोशित करते हैं कि साओजी महराज ने आरचण के पच्छ में कई तर्क नहीं दे पाते हैं तो कि के अप्रिफजक निर्वाचन मंडल भाबा साफ का मूल प्रस्ताव नहीं प्रिफजक निर्वाचन मंडल का प्रस्ताव साओजी महराज ने प्रस्थित किया उनमें 28 survive वकाइदा चिठी लेकर के और क्यों यह जरूरी है क्यों कि सके भीना शाहुजी महाराज बहुत बड़े चिंतक थे, बहुत बड़े दार्शनिक थे, मुझे लगता है 20, 22, 25 साल का कोई आदमी इतना बड़ा चिंतक दार्शनिक कैसे हो सकता, दो बाते हैं, और शाहुजी महाराज ने बड़ी महत्वपून काम किया था, जो उनकी इंड्रेस्ट् होने चाहिए, बिखरे होने चाहिए, जगा-जगा होने चाहिए, डिसेंटलाइज होना चाहिए, इन इक्वल्टी जो इद्यों क्रियेट करते हैं उसके खिलाब थे, और साओ जी महाराज ने स्वेंग टेर्ड यूइन बनाने के लिए मद्दूरों को प्रेरिद किया था, और जो उसमें बड़ी बात कही, आज मेरे बात, आज मुझे पहले बार समझ में आया है, अज सुबह मैं देख रहा था था थोड़ी सी सामगरी, तो बड़े लोगों को कितने हुँ बार पढ़े तो कुछी जो मिस कर जाती है, तो साओ जी महाराज कभी यह मिस से मिस कर दि पूजी बाद को, जबकि पूजी बाद तो सामंत बाद भारत का जो ब्रामन बाद है, उसकी तुलना में प्रोग्रेसिव है, वो तो सामंत बाद को खतम करने वाला है, फिर भी वो पूजी बाद को स्विकार क्यों नहीं करते हैं, आज मुझे जवाब मिला, बावर साहिम भी निसलाइजेशन की बाद किये, किर्शी की भी और बड़े उद्यवू की भी, और यहां तक कहते हैं, चोस्लिस्ट एकोनॉमी के बिना कोई जस्टिस हो ही नहीं सकता है, जब समिदान के उद्देश का पर बाद कर रहे होते हैं, आज उसका जवाब साहुजी महराज, सा जली तुछडे आदिवाशी, और स्वें कहते हैं, कि मैं लेबर क्लास का हूँ, तो यहां के कैटलीजन में नहीं मिलेगा, इसना ते टेट इनियों ज़रूरी है, क्योंकि यह कैटलीजन ब्रामणों और बैस्यों या जिसे, ब्रामणों और बनियों का कैटलीजन, साहोजी सारी अंदोलन जो चला है, उसके प्रनेता साहोजी महाराज, कोपरेटिव मुमेंट साहोजी महाराज का खड़ा किया हुआ है, नए भी साहोजी महाराज मिलाए, पांस तरह की फसलें, साहोजी महाराज अपने राज मिलाई है, सस्ते लोन, टैक्स की जो साहोजी महाराज की पढ़ा लिए क्या गजब की टाइक्स प्रडाली है जिसे प्रोग्रेशी टाइक्स प्रडाली कहते हैं जिसमें जनता पर कम हो दूसरे सोतों से ज्यादा आए टैज का पूरा सिस्टम खड़ा किया हुआ जो इतना बढिया किरशी का सिस्टम साओजी महाराज ने खड़ा किया है अंतमे में बात कहुं कि अपनी राज में music painting जितरकारी जैसे लगता है कि हमारे राजा महाराजा कोई हमारे नाय कैसे रहे हैं उसको इतना डवलप किया मुझे जीवन का कोई ऐसा छेतर नहीं दिखाई देता है कोई ऐसा करफशन के खिलाब जो उनका काम है रादा रानी जो बनाए है हाँ लाज दो तीन बात है चार बार उनके राज में काल पड़े डाकुमेंटेड है कि एक बार भी कोई बुको नहीं बना कैसे उन्होंने किया यह मन्रेगा जो चल लए है ना मन्रेगा से ब्यातर ही हो जाना मन्रेगा जैसी कि रोड बनाओ पोखड़ा खोदो पेंड लगाओ जब अकाल पड़ा हुआ था और उसके बद्रम जानते क्या दिया जाता था ज्यादा तर कैस की जगह खाने पीने सामान काइन यह जो मन्रे साहोजी महराज का ब्यक्तित उतना बड़ा एक बात बस अंतमे में कहना चाहता हूं कि एक चीज होती है कि कही बार हम ही लोकों को हम लोगों को भी अपनी बहुजन नायकों पर उतना अंदर से विश्वास नहींता है असल में हम लोग सोचते हैं कि ऐसे कुछ चड़ा बढ आके हम पेस किया जाता है कारण यह होता है कि भावना में कितनों विश्वास कर लिया जाए लेकिन अगर जाना ना जाय कि क्या क्या है कैसे क्या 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 कश्ट उठाए साहोजी मराज बहुत तनाव में बहुत जाते थे सुगर भी या बेद मंतरों के लायक नहीं हैं, तो इतने अपमान और कोई भी काम एक मुकदमा दायर करना चाहते थे, साहुजी माराज करवाना चाहते थे, बोले मैं करा नहीं सकता हूं, अपने राज में मुकदमा बिनायर नहीं करवा सकता हूं, क्योंकि कोई अकील नहीं तैयर रहा ह कौन वखिल होगा जो इस खत्रा मुल ले तो उनके तनाव का अंदाज आप लगा सकते हैं कष्ट का उस पर तो भी बात्चीत ही नहीं कर रहे हैं तो हम लोग को विश्वास नहीं नाते नहीं होता है कि हम लोग थोड़ा उतना बिस्तार से अपने लोगों को पढ़ते नहीं ह करते हैं तो हमको अंदर से confidence नहीं होता है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि बीश्वी सतावदी में उनीश्वी सतावदी में दुनिया के पैमाने पर जैसे हम बेटकर जैसा कोई बेक्तित को नहीं है उसी तरह साहु जी मैं जैसा राजा मेरे जानने में दुनिया में भी लिएसा कोई राजा मुझे दिखाई नहीं दिया, यह नहीं कोई बात अपनी रिसर्ट से नहीं कर रहा हूं, और मेरे पास कोई में सौप करता हूं. यह सारा मानाधी में इसको बचाना चाहते हैं तो निसमल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे